नमस्कार साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं Ravi Kant Bhakat.
सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ पाठ 203 के माध्यम से आज बात करेंगे 8 जुलाई को घटित महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जन्मदिवस, पुण्यतिथि, उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज के इस एपिसोड में सन चौदह से लेकर आज तक घटित महत्वपूर्ण घटनाओं को आसान और सरल शब्द में बताएंगे। साथ ही साथ ताजातरीन घटना यानी कि Current Affairs पर एक नजर डालेंगे। अंत में एक स्पेशल टॉपिक पर बात करेंगे। आज का स्पेशल टॉपिक है महामारी और बच्चों की शिक्षा। जानने के लिए Video को शुरू से अंत तक ध्यान से सुनिए, काम करते करते सुनिए, आराम करते करते सुनिए, दूसरों को भी सुनाए, ज्ञान बढ़ाए। सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान यानी कि GK को स्ट्रॉन्ग बनाए। आसानी से आपको, आपके आश्रिताओं को सरकारी नौकरी मिले, इसी शुभकामना के साथ शुरू करते हैं आज की सुविचार से। आज का सुविचार है घर एक मंदिर। घर एक मंदिर है। घर में मंदिर की रीति रिवाज अपनाने से सभी प्रकार के दोष, क्लेश और कष्ट दूर होता है। इसी के साथ शुरू करते हैं देश और दुनिया के इतिहास में घटित अतीत एवं वर्तमान की महत्वपूर्ण घटनाएं। सन चौदह सौ संतानवे ईस्वी को 170 सदस्यीय दल के साथ समुद्र के रास्ते भारत पहुंचने के लिए वास्को डी गामा यूरोप से रवाना हुए थे। सोलह सौ तिरानवे ईस्वी को न्यूयॉर्क पुलिस की वर्दी को मंजूरी दी। सत्रह सौ सोलह ईस्वी को ग्रेट नॉर्दर्न वार डायनेक्लिन का युद्ध पीटर टेंडरकोल्ड के नीचे एक डेनिश नॉर्वेजियाई बल फ्रांस गया और इसी तरह से स्वीडिश बल को हराया। सत्रह सौ अंठानवे अंठावन ईस्वी को फ्रांसीसी सेनाओं पर कोर्ट टिंकेरोगा न्यूयॉर्क में ब्रिटिश और औपनिवेशिक हमले किए गए। सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी को वर्मोंट ने नए संविधान का परिचय दिया, जिसे वह गुलामी को खत्म करने वाला पहला अमेरिका राज्य बना। सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी को संगीतकार जोसेफ हेडन को ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में संगीत की मानद डायरेक्टरेट से सम्मानित किया गया। सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी को फ्रांस ने प्रशिया का युद्ध की घोषणा की। अठारह सौ नौ ईस्वी को फिनिश युद्ध में स्वीडिश द्वीप समूह फ्लीट ने रूसियों को परकोला में नौसैनिक युद्ध में पराजित कर दिया। अठारह सौ तैंतीस ईस्वी को रूस और तुर्की ने सुरक्षा संधि पर हस्ताक्षर किया। अठारह सौ अंठावन ईस्वी को ग्वालियर के किले के पतन के बाद लॉर्ड कैनिंग ने शांति की घोषणा की थी। अठारह सौ नवासी ईस्वी को अमेरिकी अखबार द वॉल स्ट्रीट जर्नल का प्रकाशन हुआ। उन्नीस सौ चौदह ईस्वी को पश्चिम बंगाल में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री एवं वामपंथी राजनीति के आधार रहे ज्योति बसु ज्योति बसु का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी को भारतीय संविधान में सुधार के लिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रपट प्रकाशित की गई। उन्नीस सौ तीस ईस्वी को किंग जॉर्ज we ने लंदन में इंडियन इंडिया हाउस की स्थापना की। 1932 ईस्वी को अमेरिकी शेयर सूचकांक डाउ जोन्स ग्रेट डिप्रेशन के नीचे स्तर पर 40 अंक पर पहुँच गया। 1948 ईस्वी को अमेरिकी वायुसेना ने महिलाओं की भर्ती शुरू की। उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को सतलज नदी पर निर्मित भाखड़ा नंगल पनबिजली परियोजना पर बनी सबसे बड़ी नहर का प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उद्घाटन किया। 1955 ईस्वी को बुरखा विश्वविद्यालय थाईलैंड के चोनबरी प्रांत में स्थापित किया गया। 1975 ईस्वी को म्यांमार ने बोंगा में आए भूकंप से हजारों मंदिर ध्वस्त हो गए और भारी जानमाल की क्षति हुई। उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी को थॉमस क्लेस्टिल ऑस्ट्रिया के राष्ट्रपति बने। उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को सीमा की मुकाउ जापान की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री बनी। उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो ने पोलैंड, हंगरी और चेक गणराज्य को संगठन में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को प्रशांत महासागर देश पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री बिल स्कॉट का इस्तीफा हुआ। सन 2001 को बांग्लादेश के बल्लेबाज मोहम्मद अशरफुल ने 17 साल की उम्र में श्रीलंका के खिलाफ शतक जोड़ा। यह बांग्लादेश के सबसे कम उम्र के शतक लगाने वाले बल्लेबाज हैं। सन 2002 को दक्षिण अफ्रीका में अश्वेत क्रिकेटर के लिए कोटा प्रणाली समाप्त कर दिया गया। सन 2003 को सूडान में हुए विमान हादसे में 115 लोग मारे गए। सन 2003 को ईरान में सिर से जुड़े दो बहनें लालेह और लादन बिजानी का अलग करने के लिए किया गया ऑपरेशन असफल हो जाने के वजह से मौत हो गई। सन 2005 को जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर समूह आठ के देश में सहमति बनी। सन 2008 को पेरिस की सरकार ने बांग्लादेश की विवादग्रस्त लेखिका तस्लीमा नसरीन को मानद नागरिकता देने का प्रस्ताव दिया। सन 2012 को असम में भयावह बाढ़ से प्रसिद्ध काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के तेरह गेंडे और 500 से अधिक वन्य प्राणी का जीवन हानि हुआ। सन 2012 को अफगानिस्तान के कांधार प्रांत में कार बम धमाके में 14 नागरिकों की मौत हुई। सन 2013 को मिस्र की राजधानी काहिरा में धरने पर बैठे प्रदर्शनकारियों पर सेना की गोलीबारी से 42 लोगों की मृत्यु हुई। सन 2014 को जर्मनी फुटबॉल टीम ने मिरोस्लाव क्लोस ने विश्व कप के सर्वाधिक 16 गोलों का विश्व रिकॉर्ड बनाया। सन 2019 को डीआरडीओ की ओर से विकसित और भारत डायनास्टिक लिमिटेड की तरफ से निर्मित नाग मिसाइल का परीक्षण सेना के अधिकारियों ने राजस्थान के पोखरण में किया। सन 2000 उन्नीस को किरियाकोस मित्सोताकिस ग्रीस के नए प्रधानमंत्री बने। सन इसी साल भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने राजमार्ग परियोजना के वित्त पोषण के लिए एनआईआईएफ के साथ समझौता कर हस्ताक्षर किए। सन 2019 को राहुल द्रविड़ को राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। सन 2020 को कोविड 19 महामारी के दौरान भारतीय नागरिकों को विदेश से वापस लाने के प्रयास के तहत मई पाँच मई 2020 को शुरू किया गया ऑपरेशन समुद्री सेतु का समापन हुआ। अब उन महान व्यक्तियों को याद करते हैं जिनका जन्मदिवस आज है। भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबू बनारसी दास का जन्म 1912 ईस्वी को पश्चिम बंगाल के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री एवं वामपंथी राजनीति के आधार रहे ज्योति बसु का जन्म 1914 ईस्वी को हुआ। गुलाम हसन सेफी अमेरिकी भारत पारंपरिक संगीत गायक एवं हारमोनी वादक का जन्म 1932 ईस्वी को। हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यासकार, सशक्त कथाकार, नाटककार और आलोचक गिरिराज किशोर का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को। बंगाली एवं हिंदी फिल्म के अभिनेता विप्लव चटर्जी का जन्म उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को। लगभग 22 वर्षों तक अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे गोगंग अपंग का जन्म उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी को। डॉक्टर येद्दुगुड़ी संदीति राजशेखर रेड्डी, जिसे वाई एस आर नाम से प्रसिद्ध लोग है, जो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनका जन्म उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी को हुआ। नीतू सिंह, जो हिंदी चलचित्र अभिनेत्री हैं, इनका जन्म उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को। सौरव गांगुली, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान का जन्म उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को हुआ। अब उन महान व्यक्तियों को याद करते हैं जिनका पुण्यतिथि आज है। फारसीसी दार्शनिक फिनोलॉजी अर्थात खोपड़ी के ज्ञान की आधार रखने वाले वैज्ञानिक पियर पॉल ब्रोंका का निधन 1880 ईस्वी को। उत्तरी कोरिया के पूर्व राष्ट्राध्यक्ष और कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव किम इल सुंग का निधन उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी को। भारत के नौवें प्रधानमंत्री चंद्रशेखर सिंह का निधन 2007 ईस्वी को। भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व गोलकीपर ए यू सेलेस्टिन का निधन 2019 को। शोले में सुरमा भोपले का किरदार निभाने वाले हास्य अभिनेता जगदीप, जिसका असली नाम सैयद इफ्तिखार अहमद जाफरी था, इनका निधन 2020 को हुआ। अब बात करते हैं आज ही के दिन मनाए जाने वाले महत्वपूर्ण उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज बाबू श्री बनारसी दास, श्री गौरव चंडीदास गांगुली, श्री गोगंग अपंग, श्री ज्योतिंद्रनाथ बसु, श्री चंद्रशेखर सिंह, डॉक्टर श्री येदुगुड़ी संदिद्दी राजशेखर रेड्डी जयंती के साथ साथ आंध्र प्रदेश के किसान दिवस, आंध्र प्रदेश में किसान दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं आज के Current Affairs जो प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय Current Affairs में कांग्रेस के नेता हिमाचल के पूर्व सीएम और केंद्रीय मंत्री वीरभद्र सिंह का जन्म सॉरी निधन सतासी वर्ष की उम्र में शिमला में हुआ। शिवगिरी माधवम मठ के पूर्व प्रमुख स्वामी प्रकाशानंद का तिरुवनंतपुरम में निन्यानवे साल की उम्र में निधन हुआ। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने तेहरान के में ईरान के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति इब्राहिम रायसी से मुलाकात की। आर्थिक Current Affairs में गुजरात से भौगोलिक सांकेतिक प्रमाणिक भालिया गेहूं का निर्यात शुरू हुआ। अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs में हेली हेती के राष्ट्रपति जोवेनेल मोइस की राजधानी पोर्ट ऑ प्रिंस में घर पर हत्या कर दिया गया। श्रीलंका के चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के शताब्दी का स्मारक सिक्का जारी किया। उन खेलकूद Current Affairs में पूर्व हॉकी खिलाड़ी केशव चंद्र दत्त का पंचानवे वर्ष की आयु में कोलकाता में निधन हुआ। 1948 ईस्वी को उन और लंदन में और उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हेलसिंकी ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाला टीम के सदस्य थे। अब बात करते हैं आज के स्पेशल टॉपिक पर, महामारी और बच्चों की शिक्षा पर। कोविड 19 यानी कि कोरोना महामारी के कारण आज पूरा विश्व त्रस्त है, विशेषकर शिक्षा के क्षेत्र में बच्चे सबसे ज़्यादा प्रभावित है। बच्चे एक वर्ष से अधिक समय से विद्यालय से और शिक्षकों से दूर है, जिसके कारण पढ़ाई से दूर होने के साथ साथ मानसिक रूप में भी त्रस्त है। अब बात आता है करूं तो करूं क्या। सरकार की ओर से यथासंभव प्रयास किया जा रहा है, सारे भौतिक सुविधाओं के साथ साथ ऑनलाइन ऑनलाइन शिक्षण व्यवस्था किया जा रहा है, फिर भी आशातीत परिणाम देखने को नहीं मिल रहा है। मैंने निजी तौर पर सर्वेक्षण किया और जो उचित परिणाम प्राप्त न होने का कारण सामने आया। शिक्षकों का कहना है सबके पास ऑनलाइन क्लास करने के लिए एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है, अगर है तो रिचार्ज करने का पैसा नहीं है। बात सही भी है, परंतु जिसके पास सारे सुविधाएं और उनके प्रगति के बारे में मौन है। आपको पता है शत प्रतिशत सफलता संभव नहीं है। अधिकांश अभिभावक बच्चों के सामने नेगेटिव बातें करते रहते हैं। वर्तमान समय में परिस्थितियों को देखते हुए बच्चों का देखभाल करना अभिभावकों का कर्तव्य बनता है। जिन बच्चों के पास ऑनलाइन क्लास करने का साधन है, उनमें से अधिकांश बच्चों को वीडियो गेम का लत लग चुका है और अभिभावक भी चैन से हैं।
आशंका है विद्यालय खोलने के बाद भी बच्चे इस लत से छुटकारा मिलेगा या नहीं। सर्वेक्षण का सार यह है कि कुछ बच्चों के पास सुविधा नहीं है, नहीं होने के कारण पढ़ाई से वंचित है, कुछ बच्चे आर्थिक परिस्थिति के कारण और कुछ बच्चे सुविधा रहते हुए भी इंटरनेट गेम के लत के कारण। बहुत कम बच्चे जिनका अभिभावक जागरूक है वे किताबी ज्ञान के साथ साथ ऑनलाइन स्टडी का भी लाभ ले रहे हैं। लेकिन एक बात सच है, हवा हवाई ऑनलाइन क्लास के चक्कर में किताब के बारे में सब कुछ सब कोई भूल चुके हैं कि किताब पढ़कर भी ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। इस पर आपका मंतव्य क्या है, कमेंट करके जरूर अवगत कराएं। साथियों, इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूँ। Video देखने और चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Video को लाइक कर सभी ग्रुप और दोस्तों को शेयर कर दें। अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें। नेक्स्ट Video और नई जानकारी के साथ कल फिर मिलेंगे। आपका दिन मंगलमय हो, परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे। इसी शुभकामना के साथ जय हिंद, जय भारत।